तो आज हम बनाएंगे भिंडी मसालाफ्राइडराइस। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंडर जार ले लिया और इसमें मैं थ्री टेबलस्पून रोस्टेड चना डाल रही हूँ और वन टेबलस्पून ग्रेटेड कोकोनट। और यहाँ पे मैंने पाँच जो है लहसुन ले लिया है और वन पॉइंट फाइव टेबलस्पून मैंने रेड चिली पाउडर ले लिया है। और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। और यहाँ पे मैंने पैन पे एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है और यहाँ पे टू फिफ्टी ग्राम्स मैंने भिंडी ले ली जिसे अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है। और अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब आप देख सकते हैं भिंडी जो अब अच्छे से फ्राई हो चुका है। और मैं इसमें टू थर्ड टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ और हाफ टेबल स्पून आमचूर पाउडर। और अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब मैंने सेम पैन पे एक बड़ा चम्मच ऑयल ले लिया है और यहाँ पे मैं हाफ टेबल स्पून सरसों डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून जीरा, वन टेबल स्पून चना दाल, वन टेबल स्पून उड़द दाल। और यहाँ पे मैंने फोर टेबल स्पून फली ले लिया है। और अब हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। और यहाँ पे मैं वन स्प्रिंग करी लीव्स डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैं एक बड़ा प्याज ले लिया है और हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। मैं इसमें टू थर्ड टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और हाफ टेबल स्पून नमक। नमक मैं इसमें थोड़ा कम डाल रही हूँ क्योंकि भिंडी में मैंने ऑलरेडी नमक डाला हुआ है। और अब मैंने यहाँ पे वन बोल पका हुआ राइस ले लिया है, हम इसे भी डाल देंगे। और रोस्टेड चना दाल जिसे हमने ग्राइंड करके रखा था उसे डाल देंगे और फ्राई किया हुआ भिंडी। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे टू मिनट्स के लिए और फ्राई होने देंगे। और अब टू मिनट्स हो चुके हैं और हमारा भिंडी मसालाफ्राइडराइस बिल्कुल तैयार है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।